हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD job में। महिला अधिकारिता विभाग की तरफ से नई vacancy का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। जिलेवार जो है वो vacancy आई है। ऑफलाइन जो है वो आवेदन करना होगा। फॉर्म आपको कहाँ से मिलेगा, पद की यदि हम बात करें तो आंगनवाड़ी साथिन के पदों पर यह vacancy है। इसमें जो है योग्यता न्यूनतम दसवीं मांगी गई है। इसके अलावा आपने ट्वेल्थ किया है, ग्रेजुएशन किया है, पोस्ट ग्रेजुएट हैं आप, एनटीटी कोर्स, बीएसटीसी, बीएड किया है, तो आप लोगों को जो है इन सभी का बेनिफिट इस भर्ती में मिलने वाला है। ठीक है, और अगर कम से कम योग्यता की बात करें तो टेंथ पास जो है इसमें कहा गया है। तो जितनी भी जो है हायर क्वालिफिकेशन आपके पास है तो उसका फायदा आप लोगों को इस भर्ती में मिलेगा बिल्कुल, क्योंकि इसमें परीक्षा और इंटरव्यू तो नहीं है, तो सिलेक्शन का जो आधार है वो यही रहने वाला है। तो ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके सारी चीजें जो है वो देखेंगे। आवेदन पत्र आप लोगों को कहाँ पर जो है जमा करवाना है, कहाँ से मिलेगा, हर जिले वाइज जो है वो अलग-अलग बिल्कुल ऑफिशियल वेबसाइट पर आप लोगों को पूरा नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। तो मेरे द्वारा आप लोगों को बिल्कुल सही और सटीक जानकारी दी जाती है। ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके आप लोगों को सारी चीजें बताती हूँ, इंफॉर्मेशन देती हूँ, ताकि कोई भी गलती आप लोग ना करें। वीडियो जो है वो बिल्कुल अंत तक देखा करें, क्योंकि कोई भी इंफॉर्मेशन जो है एक भी लाइन बिल्कुल ऐसी नहीं है कि आप लोग जो है उसे इग्नोर कर दें। कई बार जो है वो फॉर्म अप्लाई करने के लिए छोटी सी गलती जो है वो आप लोगों के ऊपर बहुत भारी पड़ जाती है। बहुत सारे कैंडिडेट जो है वो कमेंट करते हैं कि हमारा फॉर्म जो है वो हमने अप्लाई किया लेकिन कॉल नहीं आया या उसके बारे में कोई सूचना हमें नहीं मिली। कारण यही होता है कि फॉर्म जो है वो सही से नहीं भरा गया है या फिर जो क्वालिफिकेशन जो है मांगी गई थी उसे आप पूरा नहीं करते हैं। तो पूरा वीडियो देखना है आप लोगों को, जो विज्ञापन चाहे बड़ा है छोटा है पूरा पढ़ेंगे तभी जो है वो फॉर्म अप्लाई करें। तो चलिए सबसे पहले जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है, महिला अधिकारिता विभाग की, राजस्थान सरकार। इसमें जो है सीकर साथिन विज्ञप्ति, भीलवाड़ा साथिन विज्ञप्ति, पाली, प्रतापगढ़, सवाई माधोपुर। तो यहाँ देखें अजमेर जिले का एक जुलाई को जो है एडवर्टीजमेंट आया है। उसके बाद जो है चित्तौड़गढ़ का 28 जून को। आप अपने जिले का देखें, वन नंबर पेज ओपन करके, जिनको नहीं मिल रहा है टू को ओपन करना है, थ्री को ओपन करना है, ठीक है। आपको अपना जिला जो है वो बिल्कुल नज़र आ ही जाएगा। और यहाँ जिला सवाई माधोपुर, हनुमानगढ़, नागौर, सिरोही, बारा, बीकानेर, कोटा, भरतपुर। तो चलिए अजमेर जिले का जो है वो देख लेते हैं। यहाँ 18 जुलाई 2024 5 बजे तक आवेदन पत्र डाक या खुद भी जो है जाकर या किसी से भी जो है आप लोग भेजकर इस कार्यालय में लोक सेवा आयोग के भवन के पास ग्राम बंदिया जयपुर रोड अजमेर, यहाँ से जो है आप लोग जमा करवाएँगे, ठीक है। आवेदन जो है वो केवल महिला अभ्यर्थी के द्वारा ही किया जाएगा और वो महिला जो है वो विवाहित महिला विवाहित महिला ही जो है इसके योग्य रहेंगी। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक यहाँ पर दिया हुआ है, तो पूरी लाइनें जो है वो पढ़नी है आप लोगों को, उसके बाद ही जो है अप्लाई करेंगे। यहाँ पर जो है पंचायत समिति का नाम है तो आप देख लें जो भी अजमेर जिले के हैं, ग्राम पंचायत का नाम है, फॉर्म में आपको ये फिल करना ही होगा। ग्रामीण क्षेत्र में महिला का जिस ग्राम पंचायत के लिए चयन हो रहा है उस ग्राम पंचायत की स्थानीय निवासी होना चाहिए। साथिन हेतु न्यूनतम दसवीं उत्तीर्ण और विवाहित होना जरूरी है। विज्ञप्ति जारी होने की तिथि तक आवेदन की आयु जो है वो 21 से 35 वर्ष, यदि विधवा, तलाकशुदा, परित्यक्ता के लिए जो है वो 21 से लेकर 45 वर्ष होना अनिवार्य है। आवेदन प्रपत्र जो है उपनिदेशक महिला अधिकारिता अजमेर कार्यालय, लोक सेवा आयोग के भवन के पास ग्राम बंदिया जयपुर रोड अजमेर अथवा बाल विकास परियोजना कार्यालय संबंधित या विभागीय वेबसाइट से भी प्राप्त किए जा सकते हैं। कहीं से भी जो है आप लोग जो है फॉर्म ले सकते हैं। जमा कहाँ कराना है तो ये आपको बता ही दिया है। योग्य अभ्यर्थी अपने पूर्ण भरे आवेदन पत्र को कार्यालय जिला, कार्यालय उप निदेशक महिला अधिकारिता अजमेर में आपको जमा करवाना है, ठीक है। आप किसी को भेज भी सकते हैं, खुद भी जा सकते हैं या फिर आप पोस्ट भी कर सकते हैं। 18 जुलाई last date रहेगी। एक बार आवेदन पत्र प्रस्तुत करने के बाद उसमें संशोधन ये आपको जो है परमिशन नहीं दी जाएगी, तो पहले ही आपको बता दिया है, बिल्कुल स्पष्ट एकदम साफ सही तरीके से भरना है आप लोगों को। आवेदन पत्र के साथ में आपको क्या लगाना है, दस्तावेजों में शैक्षणिक योग्यता श्रेणी भी बतानी है कि आप किस वर्ग से हैं, सामान्य वर्ग, ओबीसी, एससी, एसटी, ठीक है। आरएससीआईटी यदि आपने किया है तो वो भी आप लगा दें, कहीं आपका अनुभव रहा है तो वो भी वो भी आप लोगों को संलग्न लगा देना है, संलग्न कर देना है, ठीक है। और बस ये पूरी इंफॉर्मेशन है। महिला विकास कार्यक्रम की केंद्र बिंदु मानदेय प्राप्त ग्राम पंचायत साथिन है। साथिन का चयन ग्राम सभा द्वारा किया जाता है। महिला विकास कार्यक्रम का प्रमुख उद्देश्य महिलाओं को उनके अधिकारों के प्रति जागरूक करना, तो ये सब जो है वो काम आपका रहेगा, साथिन का ये काम रहता है। यदि आप लोगों को फॉर्म नहीं मिल पा रहा है तो 24 पेज पर आपको आना है। ये पूरी पीडीएफ फाइल 38 पेजेस की है। पिछले जितने भी जो हैं विज्ञापन है वो भी आप लोगों को इसमें मिलेंगे, लेकिन आपको वो नहीं देखना है।
सबसे ऊपर जो है वो विज्ञापन आप देख लेंगे, ठीक है। ये पूरा जो है वो आप लोगों को पढ़ लेना है और उसके बाद जो है वो डायरेक्ट 24 पेज पर आना है। यहाँ पर आप लोगों को फॉर्म भी जो है वो मिल जाएगा, ये रहा फॉर्म, ठीक है। ये इस तरीके से फॉर्म रहेगा और वैसे आप लोग जो है कार्यालय जाके जो है वो फॉर्म आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। और भी अगर कोई प्रॉब्लम है तो बिल्कुल कमेंट में जो है वो लिखिएगा, आपकी प्रॉब्लम का बिल्कुल सॉल्यूशन किया जाएगा। और भी नई vacancy आती है, जिस भी राज्य में vacancy आएगी सबसे पहले आप लोगों को वीडियो के माध्यम से बताया जाएगा। रेगुलर बने रहें चैनल पर। Thank you.